स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए, इस बार एमपी में एक न्यू स्कीम को इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका नाम रखा गया है मुख्यमंत्री ई स्कूटी योजना। अब आपको पता ही है, अगर आप MP BOARD से पढ़ाई कर रहे हैं, ट्वेल्थ में आपके अच्छे परसेंटेज आते हैं, तो जैसे आपको लैपटॉप योजना के ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिए जाते हैं, वैसे ही इस बार आपको ई स्कूटी दी जाएगी। अब कौन सी स्कूटी दी जाएगी, कब दी जाएगी, किन बच्चों को दी जाएगी, ये सब मैं आपको आगे बताऊंगा कि इसके रजिस्ट्रेशन वगैरह कैसे होंगे, कहाँ से क्या डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर से ऑन करके रखिए, सारी अपडेट्स आप तक टाइम पर पहुंच जाएंगी। अब देखिए, इस बार MP BOARD एग्जामिनेशन का रिजल्ट आने पर टॉपर्स का एक सम्मान समारोह हुआ था, जो कि मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में दिखाया भी था। उसमें आपके मामा जी ने अनाउंस किया था कि इस बार बेटियों के साथ साथ बेटों को भी स्कूटी दी जाएगी, क्योंकि जब रिजल्ट के पहले ई स्कूटी योजना की अनाउंसमेंट की गई थी मामा जी के द्वारा, तो उसमें यही कहा गया था कि सिर्फ बेटियों को, यानी कि स्कूल की जो टॉपर्स आएंगी, जो बेटियां रहेंगी, जो बहनें रहेंगी, सिर्फ उनको ही ई स्कूटी दी जाएगी।
मेरे साथ अन्याय हुआ है।
तो ऐसे में जो बेटे हैं, भांजे हैं, उनकी तरफ से भी डिमांड आई कि मामा जी हमें भी तो कुछ दे दो। उसके बाद मामा जी ने अनाउंस किया कि स्कूटी बेटों को भी दी जाएगी। अब मैं आपको बता देता हूँ कि किन बच्चों को ये दी जाएगी। काफ़ियों को यहाँ पर कन्फ्यूजन आ रहा है कि सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों को दी जाएगी या फिर प्राइवेट स्कूल के बच्चों को भी दी जाएगी, और कितने परसेंट हमें इसमें चाहिए रहेंगे। अब देखिए, यहाँ पर एक अपडेट आई थी, आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको साफ साफ बताया गया था कि गवर्नमेंट स्कूल के साथ साथ प्राइवेट स्कूल के बच्चों को भी ई स्कूटी दी जाएगी। बट किन बच्चों को दी जाएगी, तो जितने भी स्कूल से एमपी में वहाँ का जो भी एक टॉपर रहेगा, यानी कि हर एक स्कूल से एक ना एक टॉपर तो ज़रूर से रहेगा। अब वो चाहे भांजा हो या फिर भांजी हो, ये मैटर नहीं करता है, बट स्कूल से जो भी टॉप आएगा, जिसके भी सबसे हाई परसेंटेज रहेंगे। अब ऐसे में आप सोच रहे होगे कि किसी दो के अगर सेम परसेंटेज आ गए तो क्या होगा, तो ऐसे में कहीं ना कहीं तो डिफरेंस आएगा। हो सकता है उसकी अटेंडेंस में या फिर उसके प्रोजेक्ट मार्क्स में कहीं ना कहीं पर तो इंक्रीमेंट होगा। सारी चीज़ें तो सेम हो नहीं सकती हैं। तो अभी अपडेट के अकॉर्डिंग यही बताया जा रहा है कि एमपी में जितने भी प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूल है, वहाँ पर जो भी बच्चा टॉप करेगा, जिसके भी हाई परसेंटेज आएंगे, उसको ई स्कूटी दी जाएगी। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसका रजिस्ट्रेशन वगैरह या फिर डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्या रहेंगे। तो देखिए, यहाँ पर आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो भी डेटा रहेगा, स्कूल को पता है कि हमारे यहाँ से किसने टॉप किया है, तो आपका जो डेटा है, आपका जो बैंक अकाउंट है या फिर आपके जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, वो स्कूल आगे MP BOARD में फॉरवर्ड कर देगा, क्योंकि बोर्ड को इन्फॉर्मेशन देनी ज़रूरी है कि हमारे यहाँ से ये बच्चा टॉप आया है। तो जैसे ही बोर्ड के पास सभी स्कूल्स का डेटा आ जाएगा, सभी के डॉक्यूमेंट्स आ जाएंगे, उसके बाद एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया जाएगा। अभी ये जो प्रोग्राम हुआ था इसमें तो टॉपर्स को सम्मान दिया गया था, बट अब जो प्रोग्राम होगा उसमें लैपटॉप योजना के पैसे और हो सकता है कि ई स्कूटी भी उसी सेम प्रोग्राम में बांटी जाए। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इस बार ई स्कूटी के पैसे नहीं दिए जाएंगे, आपको स्कूटी ही दी जाएगी। जैसे लैपटॉप योजना के पैसे दिए जाते हैं, तो यहाँ पर आपको ई स्कूटी दी जाएगी, पैसे नहीं दिए जाएंगे। एंड अब आप ये सोच रहे होगे कि हमें कौन सी स्कूटी दी जाएगी, तो इसका अभी तक कोई भी कंफर्म नहीं है कि आपको टीवीएस की स्कूटी दी जाएगी या फिर जो चाइना की आती है वो दी जाएंगी, बट स्कूटी आपको दी जाएगी इतना तो कंफर्म है। बाकी और अपडेट्स आगे आएंगी वो मैं आपको बता दूंगा। आपके मन में कोई डाउट आता है स्कीम से जुड़ा हुआ तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।